समोसे मतरादी में अजवायन का स्वाद आपने लिया होगा सर्दियों के दिनों में छोटे बच्चों को सर्दी से बचाना हो या पीरियेट्स में महिलाओं को पेड़दर्द की शिकायत हो तो अजवायन बहुत ही लाबधायक मानी जाती है पाचन तंत्र के लिए भी अजवायन रामबान मानी जाती है और जैसे हार्ट की प्रब्लम है जैसे कोलिस्ट्रोल बढ़ता है हमारी बॉड़ी में तो इसमें भी अच्छा काम करता है अगर हमें मेंस्ट्फल पेइन है तो जैसे एक पिंच अजवायन ले सकते हैं जैसे हमें पिंच काला तिल और आदा सा एक पिंच हम ले सकते हैं गुड़ तो इसको गुन-गुने पानी के साथ हम उसका सेवन कर सकते हैं तो मैंस्ट्फल जब पेहिन होता है उसे काम करने का काम करता है और जैसे हमें पाइंस की प्रॉब्लम होती है तो घी में रोस्ट करते है जबाइन को और जैसे हम चांच के साथ सेवन करते है उसका और जैसे डाज़ेस्टिव सिस्टम से रेलेटिट कोई भी प्रॉब्लम होगे तो अजबाइन को हल्का सा रोस्ट करेंगे हम उसमें घी में तो के साथ थिरक्रोंगाई सत ससन सकते ही और पानी होता है fuckedовор शबसे अच्छा रोल आजस्टिवी सिस्टम होते हैं अगल्टी शामक व़काईट वळड़क होता है गी के साथ रोष्ट करके हम उसे ले सकते हैं गुन-गुने पानी के साथ अगर आपको बदहजमी हो जाती है या किसी भी कारणवर्ष पेट में दर्द होता है तो आप थोड़ी सी अजवायन को भून कर उसे थोड़ा सा दरदरा पीस लेजिए इसका आप सेवन कर सकते हैं इसके लावा अगर आपको इसको लिक्विड फॉर्म में लेना है तो भी आप थोड़े से पानी में इसे डाल दीजिए और इसको थोड़े दिर पकाईए इसके बाद आप इसको चान कर पी लेजिए आपको पेट दर्द से राहत मिलेगी लोकल 18 के लिए दहरादून से हीना आजमी की रिपोर्ट